दोस्तों, आज आप सुनेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जासूसी कहानी। कहानी के राइटर हैं J.S. Fletcher और हिंदी में इसका नाम है जज की गवाही। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं कहानी। जिस दिन डिकिंसन ने जैक गैम्बल को लूटपाट के आरोप में गिरफ्तार किया, उसी दिन से उसे ये महसूस हो रहा था कि कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ तो ज़रूर है, लेकिन वो गड़बड़ क्या है इसका अंदाज़ा वो नहीं लगा पा रहा था। डिकिंसन ने उसे बिना किसी शोर शराबे के लंदन के एक बिजी इलाके से शाम को गिरफ्तार किया था। ये गिरफ्तारी का ऑपरेशन बड़ी ही खामोशी से निपट गया था। इतनी खामोशी से कि आसपास से गुजर रहे लोगों को बस यही लगा होगा कि तीन दोस्त एक दूसरे का हाथ पकड़कर कहीं जा रहे हैं। लेकिन डिकिंसन परेशान इसलिए हो रहा था कि जब उसने गैम्बल को गिरफ्तार किया तो उसने बड़े ही विश्वास के साथ कहा था, बच्चे तुम मुझे गिरफ्तार करके बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। अब डिकिंसन लगातार यही सोच रहा था कि आखिर क्या गलती की है उसने। इस बीच जैक गैम्बल पर आरोप लगाकर उसके ऊपर मुकदमा दायर कर दिया गया था। उसके ऊपर ये आरोप था, गत 20 नवंबर की रात उसने एवेन्यू रोड पर स्थित मार्टिन फिलिप टेरल के घर का ताला तोड़कर वहां से कीमती सामान चुरा लिया। गैम्बल को बढ़िया शराब पीने की आदत है। वहां फ्रिज में मौजूद शराब की बोतल और फ्रिज पर रखे गिलास और फ्रिज के हैंडल पर गैम्बल की उंगलियों के निशान पाए गए हैं। डिकिंसन इससे पहले भी उसे एक दो मामलों में पकड़ चुका था और उसे सजा भी हुई थी, लेकिन इस बार डिकिंसन को गैम्बल के उस मजाक उड़ाने वाले लहजे से बड़ी परेशानी हो रही थी। पुलिस थाने में मौजूद गैम्बल के विश्वास को देखकर डिकिंसन के साथ मौजूद दूसरा पुलिस इंस्पेक्टर भी काफ़ी हैरान था। उसने पूछा, तुम्हें अपने छूट जाने का इतना यकीन कैसे है गैम्बल? क्या तुम्हारे पक्ष में कोई बहुत तगड़ी एलिबाई है? गैम्बल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, कुछ इसी तरह की चीज समझ लीजिए। वैसे एक बात बता दूं तुम्हें डिकिंसन, तुम अपने आप को बहुत होशियार समझते हो, लेकिन तुम हो नहीं। दूसरे लोग कुछ भी सोचें या कुछ भी महसूस करें, लेकिन डिकिंसन को पूरा यकीन था कि टेरल के घर में लूट वाले केस में जॉन गैम्बल का ही हाथ है। मार्टिन फिलिप टेरल की शिकायत आने के बाद उसने बड़ी ही बारीकी से घटनास्थल का मुआयना किया था। वहां मौजूद उंगलियों के निशानों को थाने में दर्ज अपराधियों की उंगलियों के निशानों से मिलाने पर वो गैम्बल की उंगलियों के निशान साबित हुए थे। गैम्बल छोटी मोटी चोरी चकारी करने वाला आदमी था। डिकिंसन जानता था कि उसे अच्छी शराब पीना पसंद है और टेरल के यहाँ मौजूद शराब को छोड़ने का मोह वो त्याग नहीं सका। हालांकि वो इस बात से भी थोड़ा हैरान था कि अपराधी ने वहां से अपनी उंगलियों के निशान मिटाने की कोशिश क्यों नहीं की। कुल मिलाकर ये मामला सीधा साधा लग रहा था। टेरल का मकान एवेन्यू रोड पर थोड़ा एकांत में था और फिर ऊपर से ये पेड़ पौधों से घिरा हुआ भी था।
ऐसी जगह चोरी या लूट करना आसान काम था। 20 नवंबर की अंधेरी रात को जब टेरल साहब कहीं गए हुए थे तो गैम्बल या कोई भी चोर ताला तोड़कर घर में घुसा और सोने चांदी के कुछ जेवर और बर्तन लेकर चलता बना। डिकिंसन जब अगली सुबह मौकाए वारदात पर गया तो उसने बेडरूम में फ्रिज के ऊपर विस्की की बोतल और ग्लास को देखा। उस पर पड़े उंगलियों के निशान गैम्बल के खिलाफ सबसे प्रमुख और एकमात्र सबूत थे। लेकिन डिकिंसन सिर्फ उंगलियों के निशानों पर ही निर्भर नहीं रहना चाहता था। उसने गुप्त तरीके से पता किया कि गैम्बल उस रात क्या कर रहा था और उसे पता चला कि 20 नवंबर की रात को वो ज़्यादातर समय अपने कमरे से बाहर ही रहा था। वो 10 बजे वहां से निकला था और अगली सुबह 6 बजे वापस आया था। लेकिन अब समस्या ये थी कि जेल की सलाखों के पीछे रहते हुए भी गैम्बल जितना प्रफुल्लित और खुश नजर आ रहा था, उससे डिकिंसन को चिंता होने लगी थी। वो इसका कारण समझ नहीं पा रहा था। उसने कई अपराधियों के मसले सुलझाए थे, कईयों से दोस्ताना व्यवहार करके वो उनका राज निकलवाने में कामयाब रहा था। उसने गैम्बल से भी यही तरकीब अपनाने की सोची। अगली सुबह वो जेल पहुंचा और उसने गैम्बल से दोस्ताना अंदाज में कहा, सुनो गैम्बल, तुम्हारे मामले की सुनवाई जज स्टेपल्टन करेंगे। चोरी, लूटपाट आदि के केसों की सुनवाई आजकल वही कर रहे हैं। मेरे ख्याल से अगले हफ्ते होगी तुम्हारे केस की सुनवाई और मेरे ख्याल से तभी तुम अपनी वो तगड़ी एलिबाई पेश करोगे जिस पर तुम इतना नाज कर रहे हो। हमें तो तुम वो बताओगे नहीं। डिकिंसन की ऐसी बातों पर भी गैम्बल बस हंसता रहा। उसने कहा, अगले हफ्ते कोर्ट में मिलेंगे मिस्टर जासूस। मेरी एलिबाई आपके लिए एक हैरानी भरा झटका साबित होगी। सेंट्रल क्रिमिनल कोर्ट में अब मार्टिन फिलिप टेरल के यहाँ हुई चोरी की वारदात की सुनवाई शुरू हो गई। जज ने पहले इस मामले में अभियोजन पक्ष की तरफ से पेश तर्कों को ध्यान से सुना। इंस्पेक्टर डिकिंसन ने पूरे विस्तार से सारी बातें बताईं। अभियोजन पक्ष ने अपनी तरफ से पूरे सबूत भी पेश किए। इसमें सबसे मुख्य सबूत था जैक गैम्बल के फिंगरप्रिंट्स। जज स्टेपल्टन ने इन सारे तथ्यों और सबूतों पर गौर करने में करीब 2 घंटे लगाए। जज और वकीलों ने उसके ऊपर अपनी अपनी राय रखी। इस बीच जैक गैम्बल चुपचाप अपने कटघरे में मजाक उड़ाने वाली मुद्रा बनाए बैठा रहा। जज स्टेपल्टन ने उसे पूछा कि क्या उसका कोई वकील है। इस पर उसने ना में जवाब दिया और कहा कि वो अपना पक्ष खुद ही पेश करेगा। उसकी इस बात को मान लिया गया। जैक गैम्बल ने फिर से वही बात की जिसे वो पहले दिन से दोहराता चला आ रहा था कि वो निर्दोष है। अभियोजन पक्ष ने इस मामले को एकदम सीधा और स्पष्ट बताया और कहा कि जैक गैम्बल उस सारी रात अपने कमरे से बाहर रहा था और टेरल के घर में उसकी उंगलियों के निशान मिले हैं और ये निशान उसी के हैं, ये भी साबित हो चुका है। इसलिए इस मामले में ज़्यादा सुनवाई की कोई गुंजाइश ही नहीं है।
हालांकि चोरी गया सामान अभियुक्त के पास से बरामद नहीं हुआ था और ना ही कोई ऐसा सुराग मिला था कि उसने वो चुराया गया सामान कहीं बेचा है, लेकिन जज, कोर्ट में मौजूद वकील और पुलिस ऑफिसर सभी लोग ये जानते थे कि गैम्बल जैसे रिकॉर्ड वाले व्यक्ति के मामले में ऐसी बारीकियों का पता लगाना इतना ज़रूरी नहीं है। उसका पिछला चरित्र और फिलहाल जो सबूत थे वो सब उसके खिलाफ इशारा कर रहे थे। लेकिन न्याय व्यवस्था तो अपने हिसाब से ही काम करती है। इसमें अभियुक्त की बात सुनना सबसे महत्वपूर्ण बात होती है। सारी बहसें और औपचारिकताएं पूरी होने के बाद अब बारी थी गैम्बल के बयान की। अभियुक्तों की बेंच से निकलकर गवाही के कटघरे तक का रास्ता उसने डिकिंसन की तरफ उपेक्षा से देखते हुए पूरा किया। इससे डिकिंसन का दिल थोड़ा और डूब गया। इस मजबूत ऑफिसर ने अपने पूरे लंबे कैरियर में खुद को इतना उपेक्षित और असहाय इससे पहले कभी महसूस नहीं किया था। गैम्बल ने जिस श्रद्धापूर्वक शपथ ली उसे देखकर लग रहा था जैसे जिंदगी भर वो यही करता रहा है। उसने कहा, चूंकि मेरा कोई वकील नहीं है इसलिए my Lord मुझे इजाज़त दें कि मैं जिसे चाहूं उसे गवाही के लिए कोर्ट में बुला सकूं। इस पर जज ने जवाब दिया, तुम जैसे चाहो अपनी कहानी बयान करो, तुम्हें पता ही है कि तुम्हारे बयान की कोर्ट बारीकी से जांच करेगा। गैम्बल ने अपने सामने खड़े वकील की तरफ एक मुस्कान फेंकते हुए कहा, जी हाँ श्रीमान, मैं जानता हूँ। तो मैं इस मामले में अपना बयान शुरू करता हूँ। मैं अपने पक्ष में सिर्फ एक गवाह पेश करूँगा और मुझे उम्मीद है कि मेरे और गवाह के बयान के बाद मुझे छोड़ दिया जाएगा। टेरल के घर में मेरी उंगलियों के निशान हों या ना हों या कहीं भी हों, सही बात यह है कि मैं उस रात उस घर से करीब 6 किलोमीटर दूर था, यानी जब वो चोरी की घटना हुई तब मैं उस जगह नहीं कहीं और था। गैम्बल को आपराधिक मामलों की सुनवाई का अच्छा खासा अनुभव था। वो पहले भी कई बार इस तरह के घटनाक्रम से गुजर चुका था, इसलिए पूरे ड्रामाई स्टाइल में कटघरे की रेलिंग पर झुकते हुए और वहां मौजूद सभी लोगों के चेहरों पर नजर डालते हुए उसने अपनी बात आगे जारी रखी। देखिए सज्जनों, मेरे ऊपर आरोप है कि 20 नवंबर की रात मैंने एवेन्यू रोड सेंट जॉन स्थित एक मकान का ताला तोड़ा और वहां पर चोरी की। पुलिस द्वारा जुटाए सबूतों के अनुसार मैं वहां 20 नवंबर की रात 10 बजे घुसा और अगली सुबह 6 बजे वहां से बाहर निकला। लेकिन my Lord और सारे मौजूद सज्जनों, 20 नवंबर की रात को 10 बजे से 21 नवंबर की सुबह 5:30 बजे तक मैं विंबलडन में था। उसकी इस बात पर जज ने आगे की तरफ झुकते हुए पूछा, क्या कहा, तुम कहाँ थे?
गैम्बल ने जोर से कहा, मैं विंबलडन में था my Lord, वहीं जहां आप रहते हैं। ये सुनकर जज स्टेपल्टन उसे घूरने लगे। उनके माथे पर बल पड़ गए। वो विंबलडन में ही रहते थे, एक पुराने स्टाइल के कॉटेज में। वैसे वो इलाका काफ़ी पॉश इलाका था, पेड़ों से घिरा एक शांत इलाका जहां समाज के ऊंचे तबके के ही लोग रहते थे। उनके माथे पर बल शायद इसलिए पड़े थे कि उन्हें उसके जैसे चोर उचक्के टाइप के आदमी का वहां पहुंचने की बात सुनना अच्छा नहीं लगा था। लेकिन अपनी भावनाओं को दबाते हुए उन्होंने तीखे स्वर में कहा, अपना बयान जारी रखो। गैम्बल ने फिर से कहना शुरू किया, तो मैं ये बता रहा था my Lord कि उस रात मैं विंबलडन में था। अब मैं वहां क्यों गया था? तो सज्जनों, मैंने यहां खड़े होकर सच बोलने की कसम खाई है और मैं सच ही बोलूंगा। और वो सच ये है कि मैं वहां किसी नेक इरादे से नहीं गया था, बल्कि चोरी के इरादे से पहुंचा था। ये बात अलग है कि मैं अपने इरादे में कामयाब नहीं हो सका। इतना कहकर गैम्बल कुछ पल के लिए चुप हो गया। वो अपने द्वारा कही गई बात का जज और जूरी के बाकी सदस्यों पर पड़े असर का जायजा ले रहा था। उसकी इस स्वीकारोक्ति से सभी लोग भौचक्के थे। तभी अपनी बात में थोड़ा नाटकीयता का पुट और देते हुए गैम्बल ने जूरी के एक मोटे सदस्य की ओर उंगली से इशारा करते हुए कहा, जरा ध्यान दीजिएगा जनाब, मैं अपने खिलाफ ही ये बात कह रहा हूं, और वो इसलिए कि इस केस में अपने आप को बेदाग और सच साबित करने के लिए मेरे पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं है कि मैं खुद अपने खिलाफ ही बयान दूं। मैं इस तरह के मामलों में पहले भी कई बार फंस चुका हूं। हालांकि पिछले अक्टूबर में मैंने कसम खा ली थी कि मैं अब ये सब बिल्कुल नहीं करूंगा, लेकिन हुआ क्या कि पिछले 17 या 18 नवंबर को मेरा एक दोस्त मुझसे मिला। वो ताले तोड़ने में मेरी महारत से अच्छी तरह परिचित है। वो मुझसे लॉन्ग एकर इलाके में मिला था। उसने मुझसे कहा, जैक मेरे बच्चे, सारी जिंदगी घुड़दौड़ जैसे छोटे जुए में ही बिताने का इरादा है या एक लंबा हाथ मारकर जिंदगी भर आराम से रहना चाहते हो? तो मैंने पूछा कि उसका इरादा क्या है। फिर मैंने ये भी कहा कि मैं फिर से चोरी चकारी के पचड़े में बिल्कुल नहीं फंसना चाहता, लेकिन अगर कोई बहुत ही आसान शिकार हो तो फिर मैं खुद को इस लालच से रोक भी नहीं पाऊंगा। तब उसने मुझे बताया कि विंबलडन इलाका जो है वो रईसों का एक बड़ा ही शांत और शानदार इलाका है, और ये भी कि उसने वहां पर एक घर चुन रखा है जहां आसानी से हाथ साफ करके हम दोनों लखपति बन सकते हैं। तो मैंने उससे पूछा कि उसका इरादा किसके घर को निशाना बनाने का है। तो जानते हैं उसने क्या बताया? उसने कहा, जज मिस्टर स्टेपल्टन के घर को। तेज आवाज में बोले गए गैम्बल के इन शब्दों ने जैसे वहां किसी तेज बम के धमाके जैसा असर किया।
सभी लोग हैरान रह गए, हैरत से उनके मुंह खुले रह गए। जज स्टेपल्टन का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। उन्होंने तीखे स्वर में कहा, कैदी, तुम्हें पता है तुम क्या बोल रहे हो? जानते हो ना जानबूझकर कोर्ट का समय बर्बाद करने पर कितनी कड़ी सजा मिलती है? गैम्बल ने बड़े ही आराम से जवाब दिया, जी हाँ श्रीमान, अच्छी तरह जानता हूँ, लेकिन सर अगर मैं ये सब नहीं बताऊंगा तो इस मामले में अपनी सच्चाई कैसे पेश करूंगा? हाँ, मैं अपने उस दोस्त का नाम पता तो नहीं बताऊंगा जब तक कि ये बहुत ज़रूरी ना हो। ये बताता हूँ कि उसने मुझसे क्या कहा। उसने मुझे कहा कि जज स्टेपल्टन का घर एक आसान निशाना होगा। उसने ये भी कहा कि वो अक्सर उनके घर के सामने से गुजरता है और उनके घर पर अक्सर पर्दा नहीं गिराया गया होता, इसलिए सब कुछ बाहर से दिखता है। अंदर उनके शीशे के बने शोकेस में सोने चांदी की चमकीली चीज़ें उसने कई बार देखी हैं, ये भी उसने मुझे बताया। उसने मुझे ये भी बताया कि जज साहब अपनी जवानी के दिनों में अच्छे एथलीट थे और उन्होंने कई कीमती कप जीते थे। ये सभी कुछ शोकेस के अंदर और उसके ऊपर बने खाने में रखे हुए थे, ऐसा उसने मुझे बताया। उसका कहना था कि जज साहब के घर पर हाथ साफ करना एक अच्छा सौदा रहेगा। तो फिर सज्जनों, हुआ यूं कि मैं इस लालच में आ गया। मैंने सोचा एक बार इस बढ़िया माल पर हाथ साफ कर लेता हूँ, उसके बाद बाकी ज़िंदगी आराम से बिताऊंगा। तो मैंने 20 नवंबर की रात को विंबलडन जाने का फैसला किया। उस रात मैं वहाँ पर पहुँचा और अपने उस दोस्त के साथ मैंने उस पूरी सड़क का चक्कर लगाया जहाँ पर जज साहब का घर है। इतना कहकर अचानक गैम्बल जज की तरफ घूमा। उसके जिस्म की हर हरकत से बाकी लोग हैरानी में थे, लेकिन जज स्टेपल्टन ज़्यादा परेशान नहीं लग रहे थे। हाँ, वो उत्सुक ज़रूर थे और उत्सुकता भरी नज़रों से कैदी को घूर रहे थे। गैम्बल ने फिर से कहा, देखिए सज्जनों, जज साहब का घर मुख्य सड़क से थोड़ा पीछे की तरफ है। उनके घर के डाइनिंग रूम की खिड़कियां सड़क की तरफ हैं और जैसा कि मेरे दोस्त ने बताया था, खिड़कियों पर पर्दे लटके तो ज़रूर थे, लेकिन उन्हें खींचा नहीं गया था। अब मैं जज साहब से अनुरोध करूंगा कि वो मेरे बयान पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान से गौर फरमाएं। उनका कमरा बिजली की रोशनी में पूरी तरह से चमक रहा था। अंदर की एक एक चीज़ बाहर से साफ नज़र आ रही थी। इसके अलावा फायर प्लेस में भी कई लकड़ियां जल रही थीं, जिससे कमरे में और भी रोशनी फैली हुई थी। इस रोशनी में कमरे की पिछली दीवार पर काली ओक की लकड़ी से बने शोकेस में सोने चांदी के कप और दूसरे कीमती सामान चमक रहे थे। और my Lord, उस समय कमरे में कुल 3 आदमी थे। सभी फायर प्लेस की जल रही आग के सामने आराम कुर्सियों पर बैठे हुए थे। अब जज साहब जरा ध्यान दीजिएगा, मैं तीनों का हुलिया बयान कर रहा हूँ। एक तो my Lord आप खुद थे, शाम की खुमारी में बेहतरीन गाउन पहने हुए, दूसरी जज साहब की आदरणीय पत्नी थी। उनको देखकर मुझे अपनी माँ की याद आ गई थी। वो शांति से बैठी हुई स्वेटर बुन रही थी। और तीसरे जज साहब बड़ी ही उत्सुकता और बेचैनी से ये सुन रहे थे। तीसरे व्यक्ति की बात शुरू होते ही उन्होंने बेचैनी से पहलू बदला और उनकी निगाहें गैम्बल पर और ज़्यादा जम गईं। गैम्बल का बोलना जारी था। और तीसरे व्यक्ति जिनको मैं पहचानता नहीं, शायद उस शाम जज साहब के यहाँ कोई मेहमान थे। वो एक लंबे, बहुत ही खूबसूरत बुजुर्ग व्यक्ति थे। शक्ल से वो विदेशी लग रहे थे। उनकी सफ़ेद दाढ़ी नुकीली थी। उन्होंने अपनी दाढ़ी और मूछें बड़े ही करीने से संवारी हुई थीं। शायद मोम लगाकर उन्होंने उनको नुकीला बनाया हुआ था। वो सज्जन दोनों व्यक्तियों के बीच में बैठे हुए थे और लगातार सिगार पी रहे थे। उन्होंने शाम के कपड़े पहने हुए थे और उनके गले में लाल रंग का रिबन लटका था। उस रिबन से बंधा हुआ कोई पदक या नेकलेस भी उनके गले में लटका था। कुल मिलाकर ये ग्रुप एक शांत लोगों का ग्रुप था जो एक खूबसूरत शाम का लुत्फ उठा रहा था। उनके पास सिगार थी। वो खाने से पहले शराब का लुत्फ ले रहे थे। इसी दौरान जज स्टेपल्टन ने जूरी के अन्य सदस्यों पर नजर डाली और फिर अपने कोट के अंदर की जेब में हाथ डाला। कुछ देर टटोलने के बाद उन्होंने एक छोटी सी डायरी निकाली और उसे अपने सामने टेबल पर रख दिया। फिर उन्होंने सिर के इशारे से गैम्बल को अपना बयान जारी रखने के लिए कहा। गैम्बल ने फिर से कहना शुरू किया, तो सज्जनों, मैंने और मेरे मित्र ने ये सब कुछ देखा। हम समझ गए थे कि ये महफिल अभी देर तक चलेगी, इसलिए हम वापस अपने दोस्त के घर चले गए। वहां हमने भी कुछ शराब पी, खाना खाया और मैं अकेले अपने काम पर लौट गया, क्योंकि ये चोरी मुझे अकेले ही करनी थी। अब ये ज़रूरी नहीं था कि मैं चोरी उसी दिन ही कर लेता। पहले दिन मेरा इरादा बस इतना था कि बंगले का थोड़ा जायज़ा ले लूं। हाँ, ये बात भी है कि अगर मौका लग जाता तो शायद मैं उसी दिन चोरी भी कर लेता। तो इस बार सज्जनों, मैं जज साहब के घर की चार दीवारी फांद कर उनके लॉन में पहुंच गया। उनके घर में कोई कुत्ता नहीं है, हाँ एक दो बिल्लियां ज़रूर हैं, और इस बात की पुष्टि जज साहब खुद भी कर देंगे। लॉन में मैं झाड़ियों के पीछे छुप गया। फिर मैंने घर का चारों तरफ से चक्कर लगाया, दरवाजे खिड़कियों को टटोल कर देखा। मैं घर में घुसने के लिए किसी मौके और किसी कमज़ोर दरवाजे या खिड़की की तलाश कर रहा था। फिर मैं लॉन के सामने झाड़ियों में जाकर बैठ गया। उस समय तक ये तीनों लोग खाना खा चुके थे। ड्राइंग रूम खाली था और मैं मौके की तलाश में वहीं झाड़ियों में बैठा था, इतनी खामोशी से कि मुझे अपनी सांसों तक की आवाज़ सुनाई दे रही थी। ठंड काफ़ी तेज़ थी और सौभाग्य से लॉन की बिजली खराब थी, इसलिए वहां पर पूरी तरह से अंधेरा था। मैं मौके की तलाश में झाड़ियों में किसी चूहे की तरह दुबका बैठा था।
तभी अचानक कमरे में एक बार फिर से my Lord जज साहब तशरीफ़ लेकर आए। उनके हाथ में एक जलती हुई मोमबत्ती थी और मैंने उन्हें देखा था। ये साबित करने के लिए मैं बताऊंगा कि इस बार उन्होंने अपनी ड्रेस बदल ली थी। वो गुलाबी और सफ़ेद धारियों वाला पाजामा पहने हुए थे। उन्होंने अपने गले पर सफ़ेद रंग का मफलर भी लपेटा हुआ था। अब मैं आप सब सज्जनों से ये पूछना चाहता हूँ कि अगर मैं वहाँ नहीं मौजूद रहता तो क्या इतने विस्तार से ये सब कुछ बता सकता था? अब आगे सुनिए। तभी उस कमरे में वो मेहमान सज्जन भी पहुंच गए। वो भी अपने कपड़े बदल चुके थे और उस समय लाल रंग का ड्रेसिंग गाउन पहने हुए थे। उनके हाथ में भी मोमबत्ती थी और उन्होंने काला मफलर लपेटा हुआ था। दोनों में कुछ बातचीत हुई। उन्हें पता नहीं क्या शक हो गया था या कोई समस्या उनके सामने आ गई थी। मैं दम साधे उनको देख रहा था। तभी कमरे का दरवाज़ा खोलकर जज साहब बाहर पोर्टिको में आ गए। वो लॉन में आना चाहते थे या कहीं और, ये मैंने नहीं देखा। मैं बस बाउंड्री फांद कर सड़क पर पहुंच गया। वहां मैं एक पेड़ के पीछे खड़ा हुआ ही था कि 2 मिनट में एक पुलिस वाला वहां पहुंच गया। जज साहब ने उससे कुछ बात की। फिर मैंने वहां पर रहना ठीक नहीं समझा और वापस अपने दोस्त के घर चला गया। तब तक आधी रात से ज़्यादा का वक्त हो चुका था, इसलिए मैं वहां पहुंचा और सो गया और सुबह वहां से अपने घर चला गया। अब आप लोग ही बताइए कि जब मैं उस समय विंबलडन में था तो फिर उसी वक्त कई मील दूर मैं उस जगह कैसे हो सकता था जहां चोरी करने का मेरे ऊपर आरोप लगाया जा रहा है। अब सबकी नज़रें अभियुक्त गैम्बल की बजाय जज स्टेपल्टन पर लगी थीं। जज साहब ने बेचैनी से पहलू बदला और चश्मे से झांकते हुए कहना शुरू किया, इस कैदी ने तो मुझे अजीब हालत में डाल दिया है। मैं अजीब से दोराहे पर हूँ। इस मुकदमे में मैं जज हूँ, लेकिन इसने मुझे गवाह की हैसियत में डाल दिया है। कैदी ने जो कुछ कहा वो एकदम सच है। ये भी सच है कि मेरी एक आदत है, आप लोग शायद इसे बेवकूफ़ी भरी आदत कहें, और वो ये है कि मैं खिड़कियों पर पर्दे नहीं डालता। ये भी सच है कि मेरे पास सोने चांदी के कई कप प्लेट और दूसरी कीमती चीज़ें हैं जिनको मैंने लकड़ी की अलमारियों और शोकेस में सजा रखा है। लेकिन ये सब तो कोई भी बता सकता है। बाहर से 1-2 दिन देख ले तो कोई भी बता सकता है कि क्या चीज़ कहाँ रखी है। लेकिन कैदी की बात पर इसलिए यकीन किया जा सकता है कि 20 नवंबर की रात को मेरे घर एक मेहमान भी आया था। कैदी ने बिल्कुल ठीक कहा है। उस रात फ्रांस से मेरे प्रिय दोस्त वैज्ञानिक यासवा पॉल लॉविनरे मेरे घर आए हुए थे। उस रात वो मेरे घर पर ही ठहरे थे। उन्होंने और मैंने जो कपड़े पहने हुए थे उनको भी कैदी ने ठीक से पहचाना और बताया है। उसने ये भी ठीक कहा है कि मैं रात को अपने लॉन में गया था। दरअसल रात करीब 1 बजे मैंने लॉन में कोई आहट सुनी थी। उसी का कारण जानने के लिए मैं वहां गया था।
और मेरे साथ ही मेरे दोस्त भी बाहर आए थे। हमें नहीं पता था कि उस समय ये महाशय भी वहाँ मौजूद थे। हाँ, मैंने उस वक्त वहाँ से गुजर रहे कांस्टेबल से बात भी की थी। अब बात यह है कि कैदी को उस घटना के लिए दोषी माना जाए या नहीं, तो मेरे ख्याल से उसने जिस तरह से ये सारी बातें बताई हैं उससे ये तो निश्चित ही लग रहा है कि वो उस रात मेरे घर मौजूद था, और अगर वो वहाँ मौजूद था तो वो ठीक उसी वक्त मेरे घर से कई मील दूर उत्तरी लंदन में स्थित मोहल्ले में चोरी कैसे कर सकता था। ये भी कहा जा सकता है कि 1 बजे वो मेरे घर से भागा हो और सीधे एवेन्यू रोड पहुंच गया हो जहां चोरी की घटना हुई थी। लेकिन जैसा कि जूरी के सदस्य जानते हैं, टेरल साहब ने खुद बताया है कि वो 20 नवंबर की आधी रात के बाद 2 बजे तक जागे हुए थे, और उन्होंने ये भी बताया कि क्योंकि उन्हें अगली सुबह यानी 21 नवंबर की सुबह की ट्रेन पकड़नी थी, इसलिए वो सिर्फ 2 घंटे तक ही सोए थे और सुबह 4 बजे उठ गए थे। और अगर चोरी हुई है तो उन्हीं 2 घंटों में यानी 2 से 4 के बीच में हुई है। आप सब जानते हैं कि विंबलडन से रात के उस वक्त बाहर के लिए कोई ट्रेन नहीं है, और कैदी के बयान से जाहिर है कि वो 12:45 बजे तक तो निश्चित ही मेरे घर में था। वहां से कई मील दूर पहुंचकर, और वो भी उस समय जब कोई ट्रेन सर्विस मौजूद नहीं थी, किसी के घर चोरी करना साबित नहीं होता। हालांकि उसकी उंगलियों के निशान वहां मिले हैं, लेकिन उसका बयान उसे दोषी साबित नहीं कर रहा है। फिर जज स्टेपल्टन और जूरी के अन्य सदस्यों ने कुछ देर तक बात की। जज ने अभियुक्त से पूछा कि क्या उसके पास विंबलडन से अपने घर के स्टेशन तक का टिकट है। गैम्बल ने अपने फटे कोट के अंदर की जेब में हाथ डाला और कुछ देर तक टटोलने के बाद एक मुड़ा तुड़ा टिकट पेश करते हुए कहा, स्टेशन पर इसे किसी ने देखा नहीं था, इसलिए मैंने इसे फेंका नहीं, पर अब इसे रखने की कोई तुक नहीं है। जूरी के सदस्यों ने टिकट को देखा। वो 21 नवंबर की सुबह की पहली ट्रेन का विंबलडन से वाटरलू तक का टिकट था। एक बार फिर से सबने कुछ देर बातचीत की और आखिरकार जज स्टेपल्टन ने अपना फैसला सुना दिया, दोषी नहीं। अब गैम्बल एक बार फिर से आज़ाद नागरिक था। डिकिंसन अब भी समझ नहीं पा रहा था कि इस जांच में कहाँ गलती हो गई। कोर्ट से निकलते समय गैम्बल ने उसे चिढ़ाते हुए कहा, हाँ तो मिस्टर चालाक, मैंने कहा था ना कि इस बार तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे। सुनवाई अगर किसी और जज के यहाँ हो रही होती तो भी मेरा यही बयान होता और जज साहब को गवाही देने का कष्ट उठाने वहां आना पड़ता। डिकिंसन के पास कोई जवाब नहीं था, वो चुप रह गया। केस खत्म हो चुका था, लेकिन डिकिंसन अब भी गुप्त रूप से गैम्बल पर नजर रखे हुए था। कुछ दिनों तक तो वो इधर उधर नजर आता रहा। फिर एक दिन अचानक वो गायब हो गया। एक मुखबिर ने डिकिंसन को बताया कि वो ऑस्ट्रेलिया चला गया है। लेकिन आखिर उस दिन हुआ क्या था? मुखबिर ने जो बताया उससे ये पता चला, ये काम 3 लोगों ने मिलकर किया था।
जैक गैम्बल ने एवेन्यू रोड स्थित टेरल के घर का ताला तोड़कर चोरी की। उधर एक दूसरा व्यक्ति जज स्टेपल्टन के घर पर मौजूद था और इन्होंने जज साहब के घर पर पर्दा न पड़े रहने की आदत से ही जज साहब के घर पर निगाह रखने और उन्हीं को एक गवाह के रूप में पेश करने की योजना बना ली थी। तीसरे व्यक्ति ने टेरल के घर से सामान बाहर निकलते ही उसे ठिकाने लगाने का काम किया। और हाँ, वो पहले ही विंबलडन से वाटरलू तक की टिकट खरीद चुका था और उसने टेरल के घर से निकलते ही गैम्बल को वो टिकट थमा दी थी। बेचारा डिकिंसन अपने लंबे कैरियर में खुद को इतना ठगा गया उसने आज से पहले कभी महसूस नहीं किया था। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय शेयर ज़रूर करें और ये भी बताएं कि आप इस तरह की छोटी मज़ेदार कहानियाँ और सुनना पसंद करेंगे या नहीं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।